Hello guys, once again welcome to my channel the study target. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Profit Loss के पार्ट नंबर सिक्स की। यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि जैसे यदि कोई वस्तु एक्स रुपए में खरीदी जाती है तो मान लीजिए उस पर एम परसेंट की हानि हो गई, तो एन परसेंट का अगर उसको पे लाभ पाना है तो उसको कितने में बेचा जाए कि उसको फायदा एन परसेंट का हो जाए। ठीक है, जैसे मान लीजिए आपने कोई चीज़ अगर सौ रुपए की खरीदी और उस पर दस परसेंट की हानि हो गई, तो अगर उसी वस्तु पे अगर मान लीजिए उसको बीस परसेंट उस, उस वस्तु पे हमें फायदा कमाना है तो हम उसको कितने में बेचें। तो इस तरह के क्वेश्चन का क्या शॉर्ट तरीका होने वाला है उसको मैं आज डिस्कस करने वाला हूँ। ठीक है, और इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर पूछे जाते हैं। तो इससे पहले मैंने पार्ट फाइव तक पूरा कवर कराया हुआ है, आप उसको देखिए। उसके बाद इस पार्ट को देखिए तो ज़्यादा समझ में आएगा। एक यूनिवर्सल तरीका जो है वो तो अप्लाई होगा ही होगा, बाकी एक रेशियो वाला मेथड भी यहाँ पे मैं आपको डिस्कस करके बताने वाला हूँ। तो चलिए ठीक है, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इसको लाइक कर दीजिए और इसको और फ्रेंड्स के साथ इसको देखिए। इस तरह के क्वेश्चन में क्या होता है, कोई व्यक्ति है, मान लीजिए किसी वस्तु को सौ रुपए में खरीदा। अब खरीदने के बाद क्या हुआ कि जब इसने इसको बेचा तो बीस परसेंट की हानि हो गई। ठीक है, बीस परसेंट का इसको लॉस हो गया। अब इसी वस्तु को कितने में बेचे कि उसको चालीस परसेंट का फायदा हो जाए, तो इस तरह के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, तो इसके लिए देखिए हम लोग क्या करने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है, एक वस्तु को दो सौ चालीस रुपए में बेचने पर व्यक्ति को दस परसेंट की हानि होती है। इसका मतलब है कि दो सौ चालीस रुपए में बेचा तो दस परसेंट का नुकसान हो गया। ठीक है, अब उसे किस मूल्य पर बेचे कि उसको बीस परसेंट का लाभ हो जाए, ये चीज बोला हुआ है। तो आप इस क्वेश्चन को देखिए सॉल्व करने के लिए एक यूनिवर्सल तरीका मैंने बताया है, C P into multiplying factor equal to S P. तो यहाँ से आप डायरेक्ट निकाल सकते हैं। कैसे, क्योंकि दो सौ चालीस में बेचा तो आप यहाँ पे टू फोर्टी रखेंगे। ठीक है, दस परसेंट की हानि हुई तो जो मल्टीप्लाइंग फैक्टर है नाइन्टी अपॉन हंड्रेड हो जाएगा। ये मैंने बताया हुआ है पिछली वीडियोज को आप देखिए। तो यहाँ से आपको सीपी मिल जाएगा। ठीक है, तो जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो आपको सीपी यहाँ से मिल जाएगा। तो देखिए सीपी कितना आ जाएगा, सीपी इक्वल टू, अगर इसको आप सॉल्व करेंगे तो थ्री से कट जाएगा, तीन त्रिके नौ, तीन आठ चौबीस, ये हो गया अस्सी, यानी ये हो गया एट हंड्रेड अपॉन थ्री आ जाएगा सीपी। ठीक है, अब बोला है कि इस वस्तु को कितने में बेचें कि बीस परसेंट का लाभ हो, तो अब इसमें फिर वही फार्मूला लगा दीजिए, CP into multiplying factor equal to SP. तो आप देखिए इससे तो निकाल सकते हैं, अभी मैं आपको एक तरीका और बताऊंगा उससे आप निकाल लेंगे। तो बीस परसेंट का लाभ हो रहा है तो मल्टीप्लाइंग फैक्टर कितना हो जाएगा, वन ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड। ठीक है, और यहाँ से एसपी आपको पता चल जाएगा। तो देखिए दो जीरो से दो जीरो कट गया, अब थ्री से इसको कट करेंगे फोर बार में तो कितना आ जाएगा, एट इंटू फोर्टी यानी थ्री ट्वेंटी रुपीज आपका आंसर आ जाएगा कि अगर तीन सौ बीस में बेचें तो आपका क्या होगा, बीस परसेंट का फायदा होगा। अब इसको देखिए सॉल्व करने के लिए एक तरीका और आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इस तरीके को समझने के लिए आप एक चीज ध्यान दीजिए, जैसे मान लीजिए आप अपने सोचिए कि मान लीजिए किसी वस्तु को सौ रुपए में खरीदा गया, ठीक है, तो जब उसको बेचा गया, पहली बार जब उसको बेचा गया तो हुआ क्या कि 10 परसेंट का नुकसान हो गया। तो सौ रुपए का खरीदा, दस परसेंट नुकसान हो गया, मतलब दस रुपए का नुकसान हो गया, तो यानी नब्बे रुपए में बेचा, ठीक है। अब बोला क्या है कि किस मूल्य पर बेचे कि उसको बीस परसेंट का फायदा हो। तो अब उसको फायदा चाहिए, खरीदा था सौ रुपए में, अब बीस परसेंट का उसको फायदा चाहिए, तो इसका मतलब सीधे सीधे समझ में आ रहा है कि एक सौ बीस रुपए में बेचेगा तभी उसको बीस परसेंट का फायदा होगा, ठीक है। अब देखिए अब आपको करना क्या है, आपको ये ये डेटा तो दिया नहीं है, ये तो आपने बस आ, अपने हिसाब से अप्रोच लगाया है। तो आप क्या करिए कि देखिए यहाँ पे अब जो 90 की वैल्यू है, है ना, जो पहले बेचा था यही तो है पहले वाला बेचने वाला, तो आप इसका रेशियो निकाल लीजिए। तो रेशियो देखिए कितना आ रहा है, ten ratio nine ratio twelve, क्योंकि आप इसको जब कट करेंगे जीरो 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 सब में से कट हो जाएगा तो ये रेशियो आएगा। तो अब देखिए क्या बोला उसने कि पहले वाला जो एसपी है कितना है दो सौ चालीस रुपये, तो आप ये कह सकते हैं पहले वाला एसपी यही रहा, तो नाइन यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई एक सौ दो सौ चालीस रुपये, ठीक है, दो सौ चालीस रुपये हो गई। आपको बाद वाला एसपी निकालना है ना कि कितने मूल्य पे बेचे, तो यानी एसपी टू आपको निकालना है, यानी ट्वेल्व यूनिट की वैल्यू बतानी है आपको। तो देखिए नाइन यूनिट नाइन यूनिट की वैल्यू हो गई दो सौ चालीस, तो ट्वेल्व यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सीधे सीधे दो सौ चालीस बटे में नाइन और इंटू ट्वेल्व, क्योंकि एक यूनिट की वैल्यू हो जाएगी दो सौ चालीस बटे नौ और बारह यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी दो सौ चालीस बटे नौ इंटू ट्वेल्व। थ्री से इसको कट कर लीजिए, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा और थ्री से एक कट हो जाएगा एट्टी, तो आपका आंसर कितना आ जाएगा तीन सौ बीस। तो आपका वही आंसर आ जाएगा। तो बिल्कुल इसको एकदम देख के आप ऐसे ही कर सकते हैं। आप सीधे सीधे क्या बोले, सौ रुपये में खरीदा था, ठीक है, पहले उसने बेचा तो दस परसेंट का नुकसान हो गया, यानी नब्बे में बेचा। अब जो पहले वाला सेलिंग प्राइस है यही तो दिया है, तो नब्बे की वैल्यू आप सीधे सीधे लिख भी सकते हैं कि नब्बे की वैल्यू कितनी हो गई दो सौ चालीस यूनिट हो गई, तो एक की वैल्यू कितनी हो जाएगी दो सौ चालीस बटे में नब्बे। अब बोला है कि बीस परसेंट का उसको लाभ होना चाहिए, लाभ का मतलब एक सौ बीस में बेचना चाहिए एस पी टू, तो एक सौ बीस की वैल्यू आपसे पूछा हुआ है, तो एक सौ बीस का कितना हो जाएगा, सीधे एक सौ बीस से गुणा हो जाएगा, दो सौ चालीस इंटू नब्बे इंटू एक सौ बीस, बस इसको आप सॉल्व करेंगे तो तीन सौ बीस आपका आंसर आ जाएगा। तो ये तरीका आपके लिए बेस्ट। देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है बारह संतरे साठ रुपए में बेचने पर एक व्यक्ति को पच्चीस परसेंट का नुकसान होता है, पच्चीस परसेंट का लाभ कमाने के लिए सौ रुपए में कितने संतरे बेचने चाहिए। अब एक चीज देखिए, मान लीजिए सेम टू सेम वही फंडा है कि सौ रुपए का खरीदा था, पहली बार उसने जब बेचा तो बीस पच्चीस परसेंट की हानि हो गई, यानी पचहत्तर रुपए में बेचा होगा। अब दूसरी बार क्या हुआ कि पच्चीस परसेंट का उसको लाभ चाहिए, तो सौ में खरीदा था तो पच्चीस परसेंट का लाभ का मतलब एक सौ पच्चीस में बेचेगा तभी तो पच्चीस का लाभ होगा, ठीक है। अब देखिए, अब बोला है साठ रुपए में बेचने पर, तो बारह संतरे साठ रुपए में बेच रहा है, तो एक संतरे की अगर कीमत देखें तो पाँच रुपए हो रही है, यानी साठ बटे में बारह कर देंगे तो एक संतरे पाँच रुपए का हो जाएगा, ठीक है। तो एक संतरे का कीमत पहले आप निकाल लीजिए, तो साठ रुपए पहले बेचने का था, तो एक संतरे के लिए अगर देखेंगे तो इसको आप रेशियो में कन्वर्ट करिए, पच्चीस तीन पचहत्तर, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, थ्री रेशियो फाइव आ गया, ठीक है। अब एक संतरे की कीमत कितनी है पाँच रुपये, बारह संतरे साठ रुपये में बेचे तो आप कह सकते हैं कि एक संतरा पाँच रुपए में बेचें, या तो बारह संतरा बोलेंगे तो साठ रुपए में बेचें, या तो ये कह सकते हैं कि एक संतरा पाँच रुपए में बेचें, यानी पहले का जो सेलिंग प्राइस है पाँच रुपए है, तो थ्री की वैल्यू कितनी हो गई, पाँच रुपए हो गई। अब आपसे पूछा क्या है कि सौ रुपए में कितने संतरे बेचने चाहिए लाभ कमाने के लिए। तो पहले आप लाभ देखिए कितने भी मिल रहा है, एक संतरे के पे के लिए कितना, यानी फाइव की वैल्यू आपको निकालनी है। तो एक की वैल्यू कितनी हो जाएगी, फाइव अपॉन थ्री रुपीज, ठीक है। तो फाइव यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, क्योंकि बाद वाला आपको सेलिंग प्राइस पता होना चाहिए ना कि एक संतरे का, तो पाँच बटे तीन इंटू कितना हो जाएगा फाइव, तो आ गया पच्चीस बटे तीन रुपए, ठीक है। एक संतरे को इतने में बेचना चाहिए। अब सौ संतरे, सौ रुपए में कितने संतरे मिलेंगे, तो देखिए टोटल सौ रुपए हैं और एक संतरे की कीमत कितनी है पच्चीस बटे तीन। बस इसको आप सॉल्व कर लीजिए तो संतरे की कीमत पता चल जाएगी। ट्वेंटी फोर से हंड्रेड कट जाएगा फोर बार में, थ्री ऊपर चला जाएगा तो आपका कितना आ जाएगा, बारह संतरे आपका आंसर आ जाएगा। तो आप इस तरह से बिल्कुल आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हैं। मोहन ने अपनी घड़ी दस परसेंट हानि पर बेची, यदि उसने उसी को पैंतालीस रुपए में अधिक में बेचा होता तो उसे पाँच परसेंट लाभ मिला होता। उस घड़ी का विक्रय मूल्य कितना रुपए था, ये पूछा हुआ है। मोहन ने अपनी घड़ी दस रुपए हानि पे बेची, दस परसेंट हानि पे बेची। सपोज करिए उसने सौ रुपए में खरीदी थी, दस परसेंट हानि पे बेची मतलब नब्बे रुपए में बेची, ठीक है। यदि उसने उसी को पैंतालीस रुपए अधिक में बेचा होता, ठीक है, पैंतालीस रुपए अधिक में बेचा होता तो पाँच परसेंट का लाभ मिलता, ठीक है। तो आपसे पूछा है कि विक्रय मूल्य, उस घड़ी का विक्रय मूल्य कितने रुपए था, ये आपसे पूछा हुआ। तो देखिए यहाँ से एक चीज क्लियर हो गई कि आपको उसको पाँच परसेंट का लाभ मिला होता, ठीक है। तो पाँच परसेंट का लाभ का मतलब क्या हो गया कि उसको बेचना कितने में चाहिए था, एक सौ पाँच रुपए में, ठीक है। अब एक चीज ध्यान दीजिए कि बोला है पैंतालीस रुपए अधिक में बेचा होता, तो दोनों का जो सेलिंग प्राइस है पहली बार और दूसरी बार वाले में, दोनों के बीच में डिफरेंस दिया हुआ है। तो आप इसका रेशियो निकाल लीजिए पहले, तो पंद्रह छक्का नब्बे और पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच। अब इन दोनों सेलिंग प्राइस में सिक्स रेशियो सेवन का आपका रेशियो है, ठीक है। तो इन दोनों में कितने का डिफरेंस है, एक यूनिट का। तो एक यूनिट की वैल्यू तो दे रखा है ना पैंतालीस रुपए। अब आपसे पूछा क्या है कि घड़ी का विक्रय मूल्य कितने रुपए था, है ना। तो एक यूनिट की वैल्यू हो गई पैंतालीस रुपए। तो आप यहाँ से क्या करिए, छह यूनिट की वैल्यू निकाल लीजिए तो आपका आंसर आ जाएगा। तो फोर्टी फाइव इंटू सिक्स कितना आ जाएगा, टू सेवेंटी रुपीज। तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर आपका। एक मकान की लागत 2005 में एक्स लाख रुपए थी। तीन वर्ष के बाद मकान मालिक ने उसे भुगतान राशि से 25% अधिक पर बेचा, परंतु उसे लाभ का 50% कर देना है। उसे कितनी कर राशि देनी होगी, ये आपसे पूछा हुआ है। 2005 में एक्स लाख रुपए थी, ठीक है, और तीन वर्ष के बाद मकान मालिक ने उसे 25% अधिक पे बेचा। तो 25% अधिक में बेचा तो मतलब ये समझिए कि एक्स लाख थी, है ना, पच्चीस परसेंट अधिक में बेचा, तो इसका मतलब कितना हो गया, एक सौ पच्चीस अपॉन में हंड्रेड एक्स, इतने रुपए में इसने बेचा, ठीक है। परंतु उसे पचास परसेंट कर देना है, उसे लाभ का पचास परसेंट कर देना है, तो जितना ये मिला हुआ है, ठीक है, जितना ये मिला हुआ है तो उसका क्या करना है, पचास परसेंट कर देना है। तो एक चीज़ सीधे सीधे आप ऐसे कह सकते हैं, एक्स रुपए था, लाभ कितना हुआ पच्चीस परसेंट, यानी एक्स लाख का पच्चीस परसेंट हो गया, ये लाभ हो गया। अब लाभ का पचास परसेंट उसको कर देना है, यानी पचास बटे सौ। तो सीधे सीधे सॉल्व कर दीजिए, पचास चौका सौ और जीरो से जीरो कट गया, फाइव से कट गया, कितना आ गया एक्स अपॉन एट रुपये आपका कर हो गया। तो ऑप्शन नंबर टू यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। इसमें कुछ भी नहीं था, सिंपल सिंपल बस सीधे। तो इस तरह से मैंने आपको Type-6 पूरा का पूरा कवर करा दिया है। इसके अगले वाले पार्ट में हम लोग देखेंगे Type-7, जिसमें देखेंगे जब एक व्यक्ति एक्स रुपए की वाई की दर से कोई वस्तु खरीदता है और वाई रुपए की एक्स की दर से बेचता है तो उसमें क्या प्रॉफिट होता है, क्या लॉस होता है, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। और ये आपके लिए बहुत ज़बरदस्त होने वाला है क्योंकि ऐसा क्वेश्चन आपको एग्जाम में जरूर देखने को मिलता है, ठीक है। तो चलिए ठीक है, वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। Okay, thank.